आज जो जगह मैं आपको दिखाने जा रहा हूँ, इस जगह का नाम है जॉर्ज एवरेस्ट पीक। ये मसूरी से तकरीबन 5 से 6 किलोमीटर की दूरी पर है और यहाँ आने के लिए आपको या तो SUV का सहारा लेना पड़ेगा या फिर आप ट्रैक करके आएँ, क्योंकि यहाँ पर छोटी गाड़ियाँ नहीं आती और इसके आसपास काफ़ी घना जंगल है। मैं आपको बताऊंगा आज जॉर्ज एवरेस्ट पीक के बारे में। ये जगह जो आप मेरे पीछे देख रहे हैं, ये है जॉर्ज एवरेस्ट का रेजिडेंस, जो आज से 180 साल पुराना है। 1806 में जॉर्ज एवरेस्ट इंग्लैंड से भारत आए और वो बंगाल आर्टिलरी की कैडेट में शामिल हुए। उनकी जो मेजर रिस्पॉन्सिबिलिटी थी वो ये थी कि यहाँ पर जो बड़े माउंटेन्स हैं उनका ट्रिग्नोमेट्री सेक्शन का सर्वे करना था। जितने भी माउंटेन्स भारत से नेपाल तक आते हैं उन सभी का उन्होंने सर्वे किया और बाद में उन्होंने इसी जगह को ख़रीदा और अपना ऑफिस और रेजिडेंस बनाया। कहते हैं कि ये आज एक हॉन्टेड जगह है और यहाँ आने के लिए आपको काफ़ी मुश्किलों का सामना करना होगा, because road जो है वो बहुत नैरो है, रोड काफ़ी ख़राब हालत में है।
वर्ल्ड की जो सबसे हाईएस्ट माउंटेन है माउंट एवरेस्ट, उसका नाम जॉर्ज एवरेस्ट के नाम के ऊपर रखा गया है, क्योंकि जॉर्ज एवरेस्ट ने ही उस माउंटेन का ट्रिग्नोमेट्रिक सर्वे किया था।